आपे देखो bid 1 उसके बाद जो है और भी bid 2 मतलब bid 3 तक आप इसको मतलब याड़ कर सकते हो तो हमें यह application send to exchange yes application exchange को send कर दिया गया है उसके बाद accept upi mandate yes ठीक है grow में आप कैसे IPO को apply कर सकते हो ठीक है आप देखो simply grow आपको open कर लेना है इस वाले video में मैं आपको live apply करके दिखाऊंगा IPO आपको कैसे apply करनी है बैसे मैं आपको दो application में दिखाऊंगा एक तो app stock दूसरा grow ठीक है तो दोनों यह application में apply करके अभी आपको दिखाऊंगा एक वरी energy का IPO अभी currently चल रहा है जो मैं आपको apply करके दिखाऊंगा आभी ठीक है वरी energy का IPO 100% GMP चल रहा है भी तो आप must apply कर सकते हो उसमें and बहुत बड़ी आप मतलब एक IPO है जो कि दो दिन में आपके पैसे डबल कर सकते हैं जी हाँ guys बजाद housing finance जैसा so simply सबसे पहले आपको app stock को open कर लेना है देख सेकते हो सबसे पहले app stock में दिखा लता हूँ उसके बाद मैं grow में दिखाऊंगा देखो आप में से मेरे भाई जिसको भी मतलब पता नहीं है कैसे apply करते हैं IPO जो लोग इस वाले वीडियो को देख रहे हैं लेकिन जो लोग नही देख रहे हैं उनको पता नहीं आपके friend है तो आप इसे share कर सकते हो वीडियो को ठीक है तो यहां पर आपके समने जितने भी IPO अभी के टाइम में करेंटली जो ओपन है ना वो सारे के सारे यहां पर शू कर देंगे साथ साथ जो आया नहीं अभी तक तक जो अभी तक जो आय के लिए आ रहा है जो की गुदावरी बायो रिफाइनरी आई पीओ है ठीक है अब इसके उपर अगर आप वीडियो देखना चाहते हो तो डीटेल वीडियो में ने बना दिया है लिंक टैस्क्रिप्शन में अड एंड इसके जाएगा आप जाकर चेकाओड कर लेना तो सिंपली देखो वरी एनर्जी की बात कर रहा हूं वरी एनर्जी 100% जीएमपी के साथ चल रहा है अल्रड़ी मैं इसको अप्लाई कर भी चुका हूं अब यहां पर डीपक बील्डर के ऊपर म को खरिदना चाहता हूँ तो इसी के ऊपर मैं tap कर दिया tap करने के बाद अभी apply का link आपके शामने आएगा apply का option आएगा apply के option पर आपको simply click कर देना है click करने के बाद आपके सामने यह option आएगा यहाँ पर individually रहेगा यहाँ पर देखो bid 1 उसके बाद जो है और भी bid 2 मतलब bid 3 तक आप इसको मतलब add कर सकते हो तो हमें bid 1 पर ही लगा देनी है ठीक है bid 1 है तो वह ऐसा ही रहेगा कुछ करने की ज़रूरत नहीं आपको simply यहाँ पर खाली continue पर आपको click कर देना और कुछ भी नहीं करना second window में second window में ठीक है तो simply यहाँ पर click कर दिया अब क्या होगा अब होगा यहाँ पर accept करना पड़ेगा यहाँ पर आपको अपका UPI ID डालना पड़ेगा लेकिन याद रखना यह वाला जो UPI ID होगा जो बाला बैंक आपने इस वाले application के इस वाले demet account के साथ add किया ना उसी बाले बैंक का UPI ID यहाँ पर देना है आपको अगर नहीं है मतलब अगर UPI ID नहीं है आपके same bank आप create कर लेना अगर आप create करना नहीं चाहते ना तो किसी भी bank का net banking को use करके आप IPO अपलाई कर सकते हो तो next एक वीडियो में लाओंगा जिसमें मैं आपको बताऊंगा कि आप net banking से कैसे apply कर सकते हो IPO जो की मतलब उसके लिए आपके पास को UPI ID होने की ज़र अब देखो यह जो मैं दिखा रहा हूँ ना यह वरी energy वाला है क्योंकि वरी energy को मैं अप्लाई कर चुका हूँ ठीक है तो यहां पर इस type का same आएगा उसके बाद क्या होगा आप जो वाला UPI ID डालाना उसी वाले application पर जाएगा एक notification अब notification कैसे जाएगा बो मैं आपको बता यहां पर देखो सबसे उपर वरी energy का शो कर रहा है तो उसके उपर आपको tap करनी है tap करने के बाद यहां पर continue आएगा continue पर आपको क्लिक कर देना उसके बाद देखो decline and approve तो approve पे आपको क्लिक करना है decline पर आपको क्लिक करोगे तो decline हो जाएगा ठीक है अप्रूब पर simply क्लिक कर दो and click करने के बाद यहां पर आपका account दिखाएगा amount दिखाएगा उसके बाद आपको next कर देना है उसके बाद enter upi id उस पे upi पर आपको फिर से click कर देना है amount बगेरा सबको show करेगा ठीक है click करने के बाद आपके जो upi id है मतलब password है बो password आपको डालनी है फिर जो enter करना है and enter करने के बाद यह approve हो जाएगा अभी यहां पर show नहीं करना है लेकिन जो है यहां पर auto pay created message आ चुका है मेरे को ठीक है तो auto pay create हो चुका है अब जब भी मतलब अगर मेरे को ipo alert होता है तो यहां से यह पैसे कड़ जाएगा ठीक है अब देखो यह पैसे कटा नहीं है पैसे खाली only hold पे है account में ठीक है तो मतलब आप जब भी ipo apply करते हो न तो आपके पैसे न अपके account से कटते नहीं है वो बस जो है hold पे रह जाता है और जब आपको ipo अगर alert होता है मतलब आपको मिलता है न तो तब यह पैसे कट जाते है आपके bank से ठीक है तो इस तरीके का शो करेगा उसके बाद थोड़ा सा आपको time देना पड़ेगा time देने के बाद जो है आप इसे open करोगे refresh करके refresh करने के बाद आपके सामने यह वाला मतलब ऐसा ही कुछ शो करेगा देख सकते हो यहां पर application व्यू अप्लिकेशन पर क्लिकर करके अपना अप्लिकेशन देख सकते हो यह application send to exchange yes application exchange को send कर दिया गया है उसके बाद accept upi mandate yes ठीक है तो मतलब upi mandate भी अभी accept हो चुका है इस तरीके का रहेगा एंड जिस वाले दिन यह load करा जाएगा सबको अगर आपका यहां पे इस डिक होता है तो मतलब याद रखना कि आपको हो गया alert ठीक आपको मिल गया अगर यह नहीं होगा न तो मतलब समझ लेना आपको पैसे रिटन आजायगा ठीक है अखिक है उसके बाद एक परसंट का चांस है कि मिल सकता है अब देखो small HNI से अगर मैं करता मेरे पास पैसे नहीं है इसके लिए मैंने करा नहीं नहीं तो मैं उसी के बंतुल लगा के करता उसी वाले काटेगोरी से करते हैं तो अच्छा रहता इस तरीके से आप अपलाई कर सकते हो रहेगा वो सारा कुछ यहाँ पर करना है उसके बंकल नहीं आप देख सकते हो अपलाई लिखा हुआ है तो सिंपली अपलाई पर आपको क्लिक कर देना है और क्लिक करने के बाद जो है यहाँ आपके शैर नंबर पर nine कूश्वि एक lot में nine share आता है पैसे कितने आपको देने पड़ेंगे, वो सारा कुछ आ चुका है, आपको simply क्या करना है, simply यहाँ पर apply पर click कर दाना है, apply पर मैंने click कर दिया, अब जो है यहाँ पर request जो है आपको चला जाएगा, जिस जो UPI आप डालोगे उस पर चला जाएगा तो grow में आपको UPI ID डालने की सिधा आपके उस वाले application में जाएगा, जो भी आप यूस कर रहे हो, अब देखो मैं यहाँ पर apply यहाँ यहाँ पर apply नहीं करने वाला, क्यों क्योंकि मैं already apply कर चुका हूँ, एक ही name पर एक ही pen card पर अगर दो जगा apply करूँगा, तो दो लों को ही reject कर देंगे, ठीक है, तो इ बिलने के chances ज्यादा हो जाते हैं, तो same का सेम, आपको क्या करनी है, यहाँ पर request जा चुका है, उस वाल application को आपको open करना है, mandate, जैसे मैं अभी दियाना से, मुसी type का आपको फिर से दे देना है, वही पर जाके mandate, and mandate होगे, मतलब वो approve करोगे, approve हो जाएगा, उसके बाद यहा आप apply मत करना, क्योंकि पैसे डूब भी सकता है, तो इसके लिए आपको research करना पड़ता है, तो research करके हम जो ही वीडियो लाते है, चैनल पे तो हमारे चैनल को subscribe करके रख सकते हो, और कोई भी queries हो, कुछ भी होना, आप सीधा Instagram पर पूसकते हो, Instagram का link description में, and अगर आपने अभ लाइक कर सकते हो,